जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जितने भी हमारे P R T, T T, P T aspirants हैं उनके लिए विशेष रूप से यह वीडियो बनाई जा रही है। वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाती है क्योंकि दो नई जानकारियां हैं जो कि आपसे तक पहुंचानी है और कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि आपके साथ डिस्कस भी करना है। दो चीज़ें हैं। पहला चीज़ तो ये कि आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे कुछ रिजल्ट हैं जिसको अपडेट किया गया है, प्लस आज के डेट में ही एक कोर्ट केस की सुनवाई होने वाली है। क्या कुछ उससे रिलेटेड अपडेट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट्स देखने को मिले इस कोर्ट केस के रिलेटेड। क्योंकि ये कोर्ट केस है पूरी तरीके से केवीएस पे किया गया है, तो ये कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट को प्रभावित कर सकता है। तो इसके संबंध में भी आपको संज्ञान लेना चाहिए और जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। सबसे पहले हम आपके रिजल्ट के संबंध में जो भी नए अपडेट्स हैं उसके साथ वो आपके साथ साझा करते हैं। सबसे पहले आपको केवीएस के ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना है, वहीं पर ही आपको सारी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। अनाउंसमेंट सेक्शन में जैसे आप पहुँचेंगे, थोड़ा सा नीचे अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो आप यहीं पर देखेंगे कि एक नई जानकारी है जो कि अपडेट की गई है। जैसा कि आपसे जान रहे हैं कि एलडीसी का प्रोसेस काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि एलडीसी के जो प्रोसेस हैं अगले सात दिनों में कंप्लीट हो जाएंगे और उसके बाद रोजगार मेला के अवसर पर आपके रिजल्ट डिक्लेयर किए जाएंगे। आप देख पा रहे हो कि नौ नौ अक्टूबर यानी कल की डेट में एक और रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है जो कि है promotion through limited departmental examination from the post TGT to PGT. Math subject की ये टीचर थे 2019 से 2023 के मध्य में इनको मेन पैनल के थ्रू एलडीसी के माध्यम से इनको टीजीटी से पीजीटी बना दिया गया है। अब बाकी बचे हुए अभी कई सारे पोस्ट बचे हुए हैं जो कि भी टीजीटी से पीजीटी बनने वाले हैं। तो ये मान के चलिए कि एलडीसी के प्रोसेस अभी थोड़े बहुत बचे हुए हैं जो कि आपके हैं बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो पीजीटी टू वाइस प्रिंसिपल एक लिस्ट जारी हो चुकी है और एक लिस्ट और जारी होनी भी बाकी है। ठीक है, अभी फ़िलहाल के लिए टीजीटी टू पीजीटी अभी चल ही रहा है, आप सभी देख ही रहे हैं। डेली एक ना एक आपके लिए एक से दो आपके लिए अपडेट किए जा रहे हैं केवीएस के अवसर ऑफिशियल वेबसाइट पे। बाकी के बचे हुए शेष बहुत शीघ्र आपको देखने को मिल जाएंगे। और जो भी कोर्ट केस है उसके संबंध में हम लोग वीडियो के लास्ट में बात करेंगे। फिलहाल हम बात करते हैं, देखिए प्रमोशन के थ्रू ये जैसे ही आपके प्रोसेस कंप्लीट होते हैं, यानी कि जैसे ही जो एलडीसी का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद तुरंत ही आपके अनुमान यही लगा जा रहा है कि आपके रोज़गार मेला इसी महीने में प्रस्तावित होने वाले हैं, जो कि आपके करीब तीस अक्टूबर के आसपास में बाईस से तीस अक्टूबर के मध्य में होने वाले हैं। उसी के अवसर पर आपके रिजल्ट को डिक्लेयर किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अभी भी एलडीसी के प्रमोशन थोड़े बहुत बचे हुए हैं, जैसे कि PRT to TGT, PRT to headmaster में थोड़ी सी समस्या आपको देखने को मिली है, चूँकि बीएड कैंडिडेट्स भी उसमें शामिल थे, इसकी वजह से रिजल्ट बहुत शीघ्र आपके डिक्लेयर होने वाले हैं। बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ें थी। अब बात करते हैं आपके कोर्ट केस के संबंध में। आज डेट है दस अक्टूबर 2023 और आज के डेट में ही एक कोर्ट की सुनवाई होने वाली है और सीधे तौर से उसका प्रभाव आपके रिजल्ट पर देखने को मिल सकता है, अगर उसमें किसी प्रकार से भी आपके रिजल्ट पर स्टे आ जाता है तो। चलिए दिखाते हैं। सबसे पहले हम कोर्ट केस की विषय बात कर लेते हैं। ये कोर्ट केस सीधे तौर से केवीएस पे किया गया था। हालांकि जो चीटिंग का जो मामला था कुछ ही पदों पर था, लेकिन जब कोर्ट केस किया गया तो केवीएस के ऊपर किया गया।
ठीक है, रिस्पोंडेंट के रूप में केवीएस को ही बनाया गया, जिसकी सुनवाई आज की डेट में ही होने वाली है। चलिए दिखाते हैं क्या कुछ इसमें पूरा मामला निकल कर आ रहा है, कैसे आप इसको खुद से भी चेक कर सकते हैं, पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करते हैं जिससे कि आप खुद भी इसके रिलेटेड अपडेट रह सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट देख पा रहे होंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहीं से जाकर के आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। कैसे आपको चेक करना है इसके विषय में भी आपको जानकारी प्रोवाइड कर दिया रही है। यहाँ पर आप ऊपर देख पा रहे हो केस स्टेटस सुप्रीम कोर्ट अब लिखा हुआ है। इस तरीके से आपको किसी भी क्रोम ब्राउजर पर चले जाना है, वहाँ पे सिंपली लिखना है आपको सुप्रीम कोर्ट केस स्टेटस, इतना लिख करके आपको सिंपली सर्च कर देना है। जैसे आप देखिए यही लिखना है आपको, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट केस स्टेटस। कई बार मैंने आपको जानकारी पढ़ गई, कुछ बच्चे जानते भी होंगे। उसके बाद पहली जो साइट आएगी केस स्टेटस, सिंपली उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आप ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाने वाले हैं। यहाँ पे सिंपली आपको कैप्चा फिल करना है। चलिए कैप्चा फिल कर लेते हैं, four eight and three nine, ठीक है। कैप्चा फिल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा डायरी नंबर का, सिंपली आपको डायरी नंबर डाल देना है। डायरी नंबर इसका है चौबीस नौ सौ बाईस, जिसके रिलेटेड मैंने पहले भी जानकारी को प्रोवाइड कर रखी है। सिंपली आपको सबमिट कर देना। सबमिट का ऑप्शन राइट में आ रहा होगा। यहाँ पर आप डेट देख पा रहे होंगे, यहाँ डायरी नंबर लिखी है चौबीस नौ सौ बाईस, तेईस छः दो हज़ार तेईस को ये फाइल किया गया था। बाद में इसको पाँच अगस्त को वेरीफाई किया गया है ना। और यहाँ पर आप डेट देख पा रहे हो कि आज डेट है दस अक्टूबर और आज के डेट में ही आ, दो जजेस की बेंच हैं जिसके, जिसके संबंध में इसकी सुनवाई होने वाली है, जो कि हिमा कोहली जी हैं और दूसरे जो है हमारे जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह जी हैं, ठीक है। तो इन दो जज बेंचों के माध्यम से आपके इस कोर्ट की इसकी सुनवाई होने वाली है। जो भी नया फैसला होगा वो आपके साथ साझा किया जाएगा। काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट देखने को मिले। पेंडिंग अभी देख पा रहे हैं मोशन हियरिंग है, यानी कि इसकी सुनवाई आज की डेट में है तो अभी पेंडिंग ही दिखाएगा। शाम तक या कल तक इससे रिलेटेड जो भी अपडेट होंगे आप तक पहुँचाए जाएंगे। जो भी जानकारी होगी आप तक पहुँचाने का प्रयास किया जाएगा। आप यहाँ पर जाएंगे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके तो रिस्पॉन्डेंट के में आप, आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे यहाँ पर कहीं भी किसी पद का जिक्र नहीं किया गया। सीधे तौर से केंद्रीय विद्यालय संगठन थ्रू इट्स कमिश्नर, केंद्रीय विद्यालय संगठन थ्रू इट्स कमिश्नर, पूरा बाकायदा केवीएस पर ही किया गया है, ठीक है। तो ये पूरा पूरे तरीके जो केस है वो चीटिंग का केस चल रहा है, चूँकि केवीएस लाइब्रेरियन के लिए है, लेकिन जब कोर्ट केस किया गया तो सीधे तौर से केवीएस पे किया गया था। हालांकि रिजल्ट पे रिलेटेड स्टेट अभी नहीं आया है। जो भी होगी जानकारी अभी नया अपडेट होगा, जो भी इसके संबंध में जो भी परिणाम आएगा वो आपके साथ साझा जरूर किया जाएगा। जो भी बच्चे नए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जो कर दें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे कि इससे रिलेटेड हमारे कोर्ट केस से संबंध में जो भी हो जानकारी आप तक पहुंच सके। डायरी नंबर लिख लीजिए चौबीस नौ सौ बाईस है, और इसी साइट पे आप खुद भी जा करके शाम तक या कल सुबह जा करके चेक करेंगे तो आपको इससे रिलेटेड अपडेट मिल जाएंगे। फिलहाल के लिए अगर आप बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेते हैं तो इससे रिलेटेड जो भी अपडेट होगा मैं आपको शाम तक प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी जानकारी होंगी आपको सीधे तौर से प्राप्त हो जाएंगी। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद।